Kanpur में BJP ने Lok Sabha Chunav से पहले एक ऐसे प्रत्याशी को मैदान में उतारा है जिसे खुद Kanpur के BJP कार्यकर्ता तक नहीं पहचानते हैं. जी हां, ये मजाक नहीं है. इसे लेकर एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल है. इस वीडियो में आप साफ देख सकते हैं कि कैसे ट्रेन से उतरते हुए एक नेता को कार्यकर्ता BJP प्रत्याशी समझ लेते हैं और फिर उसी का स्वागत करने लगते हैं. और फिर बाद में कहीं जाकर जब ये पता चलता है कि वो BJP प्रत्याशी नहीं बल्कि एक राज्यसभा सांसद है, प्रत्याशी तो कोई और है. आगे कुछ और बताऊं उससे पहले आप ये वीडियो देख लीजिए. Lok Sabha Chunav के लिए BJP ने इस बार Kanpur से वहां के वर्तमान सांसद सत्यदेव पचौरी का टिकट काटकर Ramesh Awasthi को मौका दिया है. और अब जब नाम का ऐलान हो गया है कि Ramesh Awasthi 27 मार्च की दोपहर शताब्दी ट्रेन से Kanpur पहुंच गए. अपने नेता के इंतजार में बड़ी संख्या में BJP कार्यकर्ता स्टेशन पर जुटे थे. ऐसे में जब शताब्दी एक्सप्रेस स्टेशन पर आकर रुकी तो कार्यकर्ता जोश में आकर उन्हें माला पहनाने के लिए दौड़ पड़े, लेकिन कोच में Ramesh Awasthi की जगह दूसरे शख्स बाहर निकल कर आए. लेकिन जल्दीबाजी में BJP कार्यकर्ता ने उन्हें ही BJP प्रत्याशी समझ लिया और उन्हें ही माला पहनाने लगे और जोरदार नारेबाजी होने लगी. लेकिन थोड़ी देर बाद जब उन्हें पता लगा कि उन्होंने जिसे माला पहनाकर स्वागत किया है वो BJP प्रत्याशी नहीं है बल्कि राज्यसभा सांसद बाबूराम निषाद हैं, तो ऐसे में कार्यकर्ता को अपनी भूल समझ में आई और फिर पीछे से निकले Ramesh Awasthi को माला पहनाने लगे. इस घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है. लोग इसे लेकर तरह तरह के कमेंट्स कर रहे हैं. ये तक बोला जा रहा है कि BJP ने Kanpur में ऐसे प्रत्याशी को मैदान में उतारा है जिसे Kanpur के लोकल BJP कार्यकर्ता तक नहीं पहचानते हैं. बता दें, इस बार Lok Sabha Chunav के लिए BJP ने Kanpur से Ramesh Awasthi पर दांव खेला है. Ramesh Awasthi वरिष्ठ पत्रकार रहे हैं और उन्होंने हाल ही में सहारा समूह से इस्तीफा दिया है और जैसे ही उन्होंने मीडिया छोड़ा वैसे ही BJP ने उन्हें Kanpur से लोकसभा का टिकट दे दिया है और साल 2019 में Kanpur से सांसद चुनकर आए सत्यदेव पचौरी का टिकट काट दिया है.
देखिए, सिर्फ एक मुद्दा प्रधानमंत्री का सपना है कि भारत को विकसित राष्ट्र बनाना, उसी को आगे बढ़ाते हुए Kanpur को विकसित बनाना है, यानी कि विकसित भारत और विकसित Kanpur.
वैसे आपको बता दें, Ramesh Awasthi वैसे तो Kanpur के BJP कार्यकर्ताओं के लिए बिल्कुल एक नया चेहरा थे ही, लेकिन साथ ही साथ घंटों से स्टेशन पर इंतजार कर रहे कार्यकर्ताओं ने जैसे ही पजामा कुर्ते में एक शख्स को बाहर निकलते देखा तो कार्यकर्ता उन्हें ही Ramesh Awasthi समझ बैठे और उन्हें ही फूल माला पहनाकर नारेबाजी करने लगे। इस बीच किसी ने धीरे से कहा कि Ramesh Awasthi पीछे आ रहे हैं और फिर कहीं जाकर कार्यकर्ताओं को ध्यान वापस दूसरी तरफ गया और फिर कहीं जाकर कार्यकर्ताओं ने Ramesh Awasthi का स्वागत किया। बता दें, इस बार Kanpur में लोकसभा चुनाव के लिए 13 मई को मतदान होंगे, जबकि वोटों की गिनती 4 जून को होनी है। Kanpur लोकसभा सीट में गोविंद नगर, सीसामऊ, आर्यनगर, किदवई नगर और Kanpur कैंट विधानसभा सीटें आती है। Kanpur सीट साल 2014 और 2019 के चुनाव में BJP के हाथ आई है। 2014 में मुरली मनोहर जोशी यहां से चुनाव जीते थे और साल 2019 में सत्यप्रकाश पचौरी, जबकि साल 2014 से पहले लगातार 3 बार इस सीट से कांग्रेस के श्री प्रकाश जायसवाल जीतते आए थे। लेकिन इस बार BJP ने पूर्व पत्रकार Ramesh Awasthi पर दांव लगाया है और देखना होगा कि नतीजा क्या निकल कर आता है। इस वीडियो में इतना ही। ऐसे ही वायरल, फनी और राजनीति से जुड़े किस्से, कहानियां और वीडियोस देखते रहने के लिए आप UNCUT को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।